हाई फ्रेंड्स संस्कृत अन्वा सीखने के लिए हमने शब्द रूप सीख लिए हैं अब हम धातु रूप सीख रहे हैं धातु के बारे में एक बर बता देती हूं संस्कृत में क्रिया को धातु कहते हैं और धातु के रूप लकारों में चलते हैं हिंदी और इंग्लिश के समान ही संस्कृत में तीन पुरुष होते हैं ये पुरुष इस प्रकार से हैं नमबर एक प्रथम पुरुष जिसके विशय में कहा जाए जैसे वेह, वेदो, वेसब तथा सभी नाम नमबर दो मध्यम पुरुष जैसे तुम, युवाम, युयम अर्थाद तुम, तुम दो और तुम सब उत्तम पुरुष एहम, आवाम, वयम मैं, हम दो, हम सब केवल संस्कृत में तीन वचन होते हैं बाकी हिंदी आधी में दो ही वचन होते हैं संस्कृत में एकवचन दिवचन और बहुवचन होते हैं बच्चों संस्कृत बहुत असान है कैसे अगर हमें तुम तुम दो तुम सब यह पता चल जाए कि इनके साथ केवल मध्यम पुरुष की क्रिया का प्रयोग होता है तो मध्यम पुरुष के करता कितने हुए तीन इसी प्रकार उत्तम पुरुष की क्रिया का प्रयोग केवल एहम आवाम और वयम के साथ होता है तो यह भी तीन करता होगे अब इस संसार में अथा करता है उन सभी के सार्थ प्रथम पुरुष की क्रिया का प्रयोग होगा तो संस्कृत कितनी असान है आप देखो जैसे एक शब्द होता है भवत भवत मिन्स भी आप होता है और जब हम किसी को आप कहते हैं इसका अभिप्राय वो सुनने वाला है लेकिन संस्कृत में जब हम आप के लिए वाक्य मना कर उसका प्रयोग करेंगे जैसे आप जाते हैं तो हम प्रथम पुरुष की क्रिया का ही प्रयोग करेंगे तो संस्कृत पुरुष के अनुसार भी आसान हुई अब हम चलते हैं अब हम बात करते हैं लकार की सबसे पहले हम सीख रहे हैं वर्त मानकाल वर्टमान काल को संस्कृत में लटलकार कहते हैं और ये धातू, पठ धातू है और इसके रूप परस्मई पद में चलते हैं तो सबसे पहले हम पुरुष लिखेंगे प्रथम पुरुष, मद्यम पुरुष, उत्तम पुरुष फिर हमारे वचन, एक वचन, दिवचन और बहुवचन बच्च संस्कृत बहुत असान है अगर भवादी गण की पठ धातू जो की परस्मी पद में चलती हैं हम रूप याद कर लेते हैं तो शेष सभी धातू हमारे याद हो जाएगी तो इस क्रम में हम देखते हैं पठ के रूप लटलकार वर्दमानकाल में जैसे पठती, पठत है, पठंती यह हमारा प्रथम पुरुष है मध्यम पुरुष, पठसी, पठत, पठत उत्तम पुरुष, पठामी, पठावह, पठामह है, यह संस्कृत की एक विशेष्टा है, जैसा की कहा जाता है बच्चो, एक तिंग वाक्यम अर्थार, एक तिंग प्रत्य भी अपने आप में वक्य होता है तिंग के विशे में आप जानी गए हैं, हमने पहले पढ़ लिया है तिंग वे प्रत्य हैं जो धातूओं के पीछे लगते हैं धातूओं के पीछे लगते हैं कहा लगते हैं, यह याद रखना है कहा लगते हैं, लकार रूप बनाते समय कौन से रूप, लकार रूप बनाते समय धातूओं के पीछे जो प्रत्य लगते हैं, हो तिंग और ये तिंग प्रत्ते अपने आप में एक संपूर्ण वक्य होता है कैसे होता है अभी हम सीखते हैं जैसे हमने सीखा प्रथम पुरुष में पठ धातु चलती है पठती पठता है पठन्ती अब हम इने करता लगा करके सीखेंगे एक वचंग करता क्या है सहे तो सहे पठती तव पठता है ते पठन्ती इन सहे के स्थान पर तव ते के स्थान पर हम कोई भी नाम रख सकते हैं जो की हमारा प्रथम पुरुष का करता हो जैसे छात्रह पठती छात्रव पठता है छात्रहा पठन्ती बाल कह पठती, बाल कव पठता है, बाल कहा पठंती, इत्यादी अब बात मद्यम पुरुष की तोम पठसी, युवां पठता है, युयम पठत ये हम करता लगा कर सीख रहे हैं उत्तम पुरुष, एहम पठामी, आवां पठावे है, वयम पठामे है आज हम पूरे वाक्य बनाना सीख रहे हैं करता के साथ क्रिया का प्रयोग करके हम वाक्य बना रहे हैं कैसे सह पठती वह पढ़ता है तव पठता है वे दो पढ़ते हैं ते पठनती वे सभी पढ़ते हैं तौम पठसी, तुम पढ़ते हो, युवां पठत हो, तुम दोनों पढ़ते हो, योयम पठत, तुम सब पढ़ते हो. उत्तम पुरुष, एहम पठामी, मैं पढ़ता हूँ, आवां पठावे हैं, हम दोनों पढ़ते हैं, वयम पठामे हैं, हम सभी पढ़ते हैं. इस प्रकार पठ धातु के समान ही अनेक धातु चलती है जैसे गम धातु जो की गच्छ हो जाती है चार लकारों में शेश भविशक आल में गम ही रहती है गच्छती गच्छत है गच्छंती गच्छसी गच्छत है गच्छत गच्छामी गच्छाव है गच्छामे है ऐसे ही रक्ष घातु रक्षा करना अर्थ में रक्षती रक्षत है रक्षंती रक्षसी रक्षत है रक्षत रक्षामी रक्षाव है रक्षामे है इसी प्रकार और भी है पंच है पाट म्हाओं है कि हाट कि द्रिश नातु है जोकी बश्य बन जाती है चार लकारों में कैसे पश्यती पश्यत ़द्ध पश्यत मीक ने अब देखते एक वाटगा कैसे वन कि दि कहते हैं इसका पूरा एक अर्थ है वहेपढ़ता है पठामी कहते हैं तो इसका अर्थ होता है मैं पढ़ती हूँ तो ये एक तिंग वाक्य कृया का एक रूबी अपने आप में संपोर्ण वाक्य होता है इसी क्रम में हम देखते हैं आत्मने पद की धातू जो की भवादिकन की है ये है सेव धातू सेवा करना आर्थ में ये भी हम वर्टमान काल लट लकार में ही कर रहे हैं वही पुरुष है और वही ये तीनों पुरुष और वचन एक वचन दिवचन बहुवचन सेव ते सेवे ते सेवन ते सेव से सेवे थे सेवद्वे वुर्ण जेवा करते हो। आहम सेवे मैं सेवा करता हूँ। audience सेवा महें हम सभी सेवा करते हैं। इसी प्रकार सेवह धातु के समान भी अनिक धातु चलती है। यह आत्मिने पते जैसे मोद प्रसन होना अर्थ में मोद ते मोदे ते मोदन ते मोद से मोदे थे मोदत धुए मोदे मोदा वहे मोदा महे इसी प्रकार वृद धातू बढ़ना अर्थ में जो की रूप चलाते समय वर्ध बन जाती है कैसे वर्धते वर्धेते वर्धनते वर्धसे वर्धेते वर्धर्ध्वे वर्धे वर्धा वहे वर्धा महे इसे प्रकार और भी अनेक धातु है जैसे वृत धातु है होना अर्थ में यह वर्ध बन जाती है तो बच्चो संस्कृत बहुत असाने देखे केवल धै और पै का अंतर है ये बनेगी वर्तते वर्ते थे वर्तनते वर्तसे वर्ते थे वर्तद्वे वर्ते वर्ता वहे वर्ता महे इस प्रकार हम क्रिया जो संस्कृत में धातू कहलाती है वाक्य संरचना के लिए हम वर्तमान काल के रूप इस प्रकार से सीखते हैं और छोटे-छोटे वाक्य बना करके हम ये सब आगे अच्छे प्रकार से बड़े वाक्यों का प्रयोग कर सकते हैं जैसे एक समाने सा वाक्य दिया जाए वहे पुस्तक पढ़ता है जैसे तो वहे हमारा करता है वाक्य में सबसे पहले सीखना चाहिए करता कौन है वहे फिर उसके साथ किस क्रिया का संबन्द है वहे पढ़ता है ये हमारी क्रिया होगी पुस्तक को ये हमारा कर्म हो गया एक बार हम शब्द के रोप के बारे में वापस दोहरा लेते हैं शब्द के रोप, शब्दों के रोप विवक्ती में चलते हैं जो कि कारक चिन्नों को इंगित करते हैं कारक चिन्नों के अनुसार चलते हैं जैसे करताने कर्म को करण से के द्वारा संप्रदान के लिए अबादान से प्रिठक संबंद काके की अधिकरण मेपर और संबोदन प्रिठमा की समान होता है तो यहां हम देखते हैं पुस्तक को यह हमारी दिरते विवक्ती सहे पुस्तकम अब बताईए हम कहां से लेंगे पठती अभी हमारे आजाता है चात्र पुस्तक पढ़ता है हम चात्र है पुस्तकम पठती तो यह हम जैसे जैसे धातों के रोप याद करेंगे हमारे अनुवाद भी उतने ही पक्के होंगे और अच्छे से आएंगे जैसे मैं रक्षा करता हूँ मैं करता एहम रक्षामी एहम रक्षामी इस प्रकार से यह हमारा वर्तमान काल है किसी के सद्रिश अन्य धातों को भी हम सीखेंगे आज हमने वर्तमान काल में धातों के रोप सीखेंगे अगले टुटोरियल में हम भूत काल लंग लकार में धातुरूप सीखेंगे